Welcome back to my YouTube channel World Literature. आज जो टॉपिक हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो है casting and gathering by Seamus Heaney. Heaney की पोएम casting and gathering इसको डिस्कस करेंगे। इससे पहले जो इनकी पोएम है वो हम लोग डिस्कस कर चुके हैं पर्सनल हेलिकॉन, उसमें भी उन्होंने nature को डिस्कस किया था। इस पोएम में भी उन्होंने nature को ही डिस्कस किया है, साथ ही साथ उस टाइम पे जो ireland के सर्कमस्टांसेस हैं उनको डिस्कस किया था डिस्कस किया है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल टाइटल को डिस्कस कर लेते हैं कि इसमें जो ये दो वर्ड्स हैं मेन casting and gathering, इन दोनों का मीनिंग क्या है और यहाँ पे इस पोएम के अंदर हमें क्या मीनिंग दे रहे हैं, उस टाइम की सोसाइटी कैसी थी, उस कैसे ये डिपिक्ट करते हैं ये दोनों वर्ड्स जो हैं ireland की सोसाइटी को, उस उस टाइम के जो पॉलिटिकल इश्यूज थे उनको ये कैसे रेफ़र करते हैं। तो casting का मीन्स होता है कि थ्रोइंग असाइड, और अगर हम इसका पॉलिटिकल मीनिंग देखें तो इसमें ये आ जाएगी राइट जो पार्टी थी उस टाइम पे, एक तो राइट विंग पार्टी होती है, एक लेफ्ट विंग पार्टी होती है। तो उस टाइम ireland के अंदर जो राइट विंग पार्टी थी वो थी कैपिटलिस्ट। कैपिटलिस्ट वालों का मोटो था इंडिविजुअल इज़ एवरीथिंग, मीन्स कि किसी भी इंडिविजुअल की जो प्राइवेट प्रॉपर्टी है वही सब कुछ है, रदर देन कम्युनिज्म और सोशलिज्म। इन चीज़ों को फॉलो करने के बजाय वो जो थे कैपिटलिज्म को फॉलो करते थे, सरमायादाराना निज़ाम जिसको कहा जाता है। उसके बाद वर्ड आता है Gathering. Gathering होता है मीन्स के कलेक्ट और हार्वेस्ट, और अगर पॉलिटिकल इसका मीनिंग हम लोग देखें तो इसमें आ जाता है left hand side political party, जिसके अंदर the socialist individual belong to society वो आ जाता है। तो ये हो गया कैपिटलिस्ट, और इसमें कैपिटलिस्ट वाले जो थे वो सोशलिस्ट को फॉलो करते थे और कहते थे कि जो सोसाइटी के अंदर individual as a whole work करता है, सो जो सोसाइटी में विद इन द सोसाइटी काम करे। सो ये इसके टाइटल हो गए casting, gathering, capitalist and socialist. तो ये उसका पॉलिटिकल बैकग्राउंड और पोएम का जो बैकग्राउंड था वो हमने देख लिया और टाइटल को डिस्कस कर लिया। अब इस टाइटल को हम लोगों ने पोएम पे कैसे अप्लाई करना है। पोएम में राइटर ने हश एंड लश के हश एंड लस्ट का जो इन्होंने वर्ड्स यूज़ किए हैं इस किस्म के, वो फेयर ऑफ वॉर है एंड होप ऑफ प्रोग्रेस है। मीन्स के किस तरह से इन दो कॉन्फ्लिक्टिंग पार्टीज़ के दौरान सोसाइटी जो है वो प्रोग्रेस करेगी। फेयर ऑफ वॉर भी है और होप भी है कि अगर वॉर होगी तो उसका खौफ भी है लोगों के दिलों में, बट एक होप भी है कि प्रोग्रेस भी हो सकती है। इसके बावजूद इनके अगर जब इनका कॉन्फ्लिक्ट जो है वो ख़त्म हो जाएगा, ऑब्वियसली एक ही सिस्टम आना होता है, कैपिटलिस्टिक निज़ाम आएगा या कम्युनिस्टिक या फिर सोशलिस्टिक किसी भी सोसाइटी के अंदर गवर्नमेंट के अंदर। अब इस पोएम का टेक्स्ट को उसका एनालिसिस करते हैं और साथ ही साथ इस पोएम का इंट्रोडक्शन है उसको भी डिस्कस करते हैं। इस पोएम की अगर पब्लिकेशन की बात की जाए तो ये 1979 में पब्लिश हुई थी, फील्ड वर्क जो कि एक कलेक्शन है इनकी पोएम्स की उसके अंदर।
अब इसके बाद हम जो है वो इसका टेक्स्ट जो है उसको रीड करते हैं और उसकी explanation साथ साथ करते हैं। सबसे पहले है वो लाइन जो है वो years and years ago the sounds took sides, कि अब यहाँ पे मेमोरी की बात हो रही है। स्पीकर जो है मीन के हीने जो है वो यहाँ पे एक मेमोरी को शेयर कर रहे हैं कि बहुत साल पहले ये जो साउंड्स थे nature के अंदर, ये दो दो साउंड्स थे। अब वो कौन से थे? एक सबसे पहले वो लेफ्ट बैंक की बात करते हैं। On the left bank a green silk tapered cast. Tapered का यहाँ पे मीनिंग ये है कि कोई चीज़ जो है वो स्मॉल हो जाए, इनके बिकम स्मॉलर, कोई चीज़ लेंथी हो then वो जो स्मॉल उसका साइज़ हो जाए उसको कहते हैं। तो जो लेफ़्ट बैंक है, यानी कि दरिया का जो लेफ़्ट किनारा है उसके ऊपर जो है वो ग्रीन सिल्क जो है वो उसका ये विजन देखता है जो स्पीकर है वहाँ पे दरिया के किनारे खड़े होकर। यहाँ पे टोटली nature की बात होगी, मेटाफर्स जो यूज़ होंगे वो nature के होंगे, इमेजरी जो होगी वो nature की होगी। तो यहाँ पे जो मीनिंग है वो सबसे पहले हमें यहाँ से पता चलता है कि मेमोरी शेयर की है राइट स्पीकर ने अपनी, कि वो एक लेफ़्ट बैंक पे खड़ा है और किस तरह से वो ग्रीन सिल्क जो उसको देखता है। Then बात होती है went whispering through the air hush. अब हवा में क्या होती है, एक विस्परिंग होती है। अब यहाँ पे हमें पता चल रहा है कि साइलेंस है, कि पीस है और हर तरफ जो है वो क्वाइटनेस है, साइलेंस है। And lush entirely free no matter weather, कि यहाँ पे मटीरियलिस्टिक भी थोड़ा यूज़ हो रही है कि लश किसी चीज़ को बहुत चमकती हुई जो चीज़ होती है उसको हम लोग कहते हैं कि यहाँ अब विस्परिंग होती है, पीसफुल इन्वायरमेंट है अब लेफ़्ट साइड के ऊपर, कि सारा कुछ जो है वो पीसफुली हो रहा है लेफ़्ट साइड पे। अगर हम लोग इन रियलिटी सोसाइटी की बात करें तो इसमें सोशलिस्ट पार्टी आ जाएगी जिसमें जिनका मोटो था individual belong to society, means के लेफ्टिस्ट वाले जो हैं वो पीसफुली सब कुछ मैनेज कर रहे हैं। और इसी तरह बैंक के लेफ़्ट साइड पे भी जो है वो इन जो nature है वो बहुत पीसफुल है, वहाँ का सराउंडिंग, वहाँ का इन्वायरमेंट, वहाँ की ग्रीनरी, हर चीज़ बड़ी पीसफुल वे में जा रही है। उसके बाद बात करें इसकी, It swished above the hayfield or the river on the right bank like a speeded up corncrake. अब जो है वो बात की जाती है, स्विश्ड होता है टू मूव, हे फील्ड होता है कोई भी प्लांट्स का जो फील्ड है जिसमें ग्रीन प्लांट्स और मॉसेज और फर्न्स इस टाइप के जो प्लांट्स हैं वो उगे हुए हों उसको कहते हैं। ऑन the right bank, अब लेफ्ट बैंक की बात होगी, अब राइट बैंक की बात करते हैं। Like a speeded up corncrake, यहाँ पे कॉर्न क्रैक जो होता है ये एक बर्ड है, बर्ड जिसको लैंड रेल भी कहा जाता है इस बर्ड को। तो अब जो राइट बैंक है वहाँ पे कॉर्न क्रैक जो है वो इस कदर तेज़ है, वहाँ पे उतनी खामोशी नहीं है जितनी लेफ़्ट साइड पे है। यहाँ पे एक्टिवनेस है। यहाँ पे अब स्पीकर फर्दर हमें बताते हैं, a sharp rat catting kept on and on cutting across the stillness as an other.
कि अब यहाँ पर अप एंड डाउन मूवमेंट हो रही है राइट साइड पे और साथ ही साथ यहाँ पे एक्टिविटी कोई ना कोई हो रही है rather than left side. Left side पे बहुत ज़्यादा पीस है, हर चीज़ क्वाइट है और बड़ी स्मूथली चीज़ें चल रही हैं, लेकिन राइट साइड पे जो है कैपिटलिस्टिक अगर सिस्टम देखें तो वहाँ पे एक्टिविटी है, वहाँ पर जो है वो शार्पनेस हमें चीज़ों में नज़र आ रही है। तो nature और सोसाइटी हम दोनों का मीनिंग, दोनों तरह से इसका मीनिंग ले रहे हैं इस पोएम का, ठीक है। फर्दर अगर हम लोग बात करें, fisherman gathered line lengths of his reel, कि अब जो फिशरमैन है यानी कि जो मछेरा है वो अपनी लेंथ वो इकट्ठी करता है। I am still standing there awake and dreamy, कि मैं अभी तक वहीं पे खड़ा हूँ, इन दोनों साइड्स को देख रहा हूँ, लेफ़्ट और राइट साइड को, और दोनों जो फिशरमैन हैं उनको, एक लेफ़्ट साइड पे फिशरमैन है और एक लेफ़्ट साइड पे है, और मैं वहाँ पे मैं जाग भी रहा हूँ, अवेक भी हूँ और ड्रीमी भी हूँ, इनकी मैं डे ड्रीमिंग डे ड्रीमिंग भी कर रहा हूँ और साथ ही साथ आ, मैं एक्टिव भी हूँ। I have grown older and can see them both, कि मुझे एक अरसा हो गया है इस सिस्टम को देखते हुए। अगर पॉलिटिकल सिस्टम देखें तो उसको एक अरसा हो गया स्पीकर देखते हुए, और अगर फिशरमैन को वो देख रहा है कि लेफ़्ट वाला फिशरमैन अपने स्ट्रगल कर रहा है, राइट वाला फिशरमैन अपने स्ट्रगल कर रहा है। Moving their arms and rods working away, कि वो अपने हाथ पैर चला रहे हैं, यानी कि जब वो अपना नेट जो है वो पानी के अंदर फेंकते हैं, then net उसमें से निकालते हैं और मछलियों को पकड़ते हैं, कि वो एक अरसे से इस काम में मेहनत कर रहे हैं जो फिशरमैन है। Each one absorbed, proofed by the sounds he is making. One sound is saying you are not worth two pence. यहाँ पे टू पेंस का जो मीनिंग है वो होता है कि the sum of two pennies. तो यहाँ पे वो कहते हैं कि अब जो स्पीकर है वो अपने माइंड्स की कन्फ्यूजन यहाँ पे बता रहा है कि इंसान का, इनके ह्यूमन साइकोलॉजी है कि वो कॉन्फ्लिक्ट और एक्सेप्टेंस दोनों का शिकार रहता है, कि उसको डाउट भी होता है किसी चीज़ पे और वो उस चीज़ को एक्सेप्ट भी कर रहा होता है। तो वैसे ही ये जो दोनों साउंड्स थे इसके माइंड में चल रहे, लेफ़्ट और साउंड राइट, और साथ ही साथ क्वाइटनेस और जो एक्टिविटी वाला साउंड है वो दोनों इसके माइंड्स में कहीं ना कहीं स्पीकर के उसको कॉन्फ्लिक्ट भी कॉन्फ्लिक्टेड भी बना रहे हैं और साथ ही साथ इसको वो इन साउंड्स को एक्सेप्ट भी कर रहा है सोसाइटी का पार्ट के तौर पर। उसके बाद स्पीकर कहता है but neither is anybody so watch number one, कि मैं एक पहले वाले को देखता हूँ, the other says go with it, give and swerve. Swerve का मीनिंग होता है डेविएट, कि मैं पहले के साथ खड़ा हूँ, इनके मेरा माइंड कहता है कि इसके साथ जाओ, इनके इस चीज़ को देखो और साथ ही साथ गिव एंड स्वर्व और ख़ुद को जो है वो डेविएट करो, विद इन द टाइम जो है वो मूव ऑन हो चीज़ों को अंडरस्टैंड करने के लिए।
You are everything you feel beside the river, कि कि तुम जो वक्त गुजर रहा है, कि तुम जो भी रिवर के साइड पे देख रहे हो वही सब कुछ है। I love hushed hair, I trust contrariness. Then speaker कहता है कि मुझे क्वाइटनेस भी पसंद है और मुझे जो है वो इख्तलाफात भी पसंद है। मैं इख्तलाफात पे यकीन रखता हूँ कि ये सोसाइटी का हमेशा पार्ट होते हैं, जहाँ पे पॉजिटिविटी होती है वहाँ नेगेटिविटी होती है, जहाँ पे लेफ़्ट राइट पार्टी है, जहाँ पे लेफ़्ट साइड पार्टी है वहाँ पे राइट साइड पार्टी भी है, जहाँ पे इंडिविजुअल इज़ एवरीथिंग है वहाँ पे इंडिविजुअल बिलोंग टू सोसाइटी भी है, या फिर लेबर्स की राइट्स की बात की जाए तो वो भी है। मीन्स कि कॉन्फ्लिक्ट जो है वो हर चीज़ में पाया जाता है, जैसे कि डे है नाइट है, हर चीज़ में कॉन्फ्लिक्ट पाया जाता है और उस पर हम लोग ट्रस्ट भी करते हैं कॉन्फ्लिक्ट्स पे। देन स्पीकर कहता है years and years go past and I can not move, कि बहुत से साल गुजर चुके हैं, मैं यही कुछ देख रहा हूँ और मैं फिर भी मूव नहीं कर पा रहा। For see that when one man cast the other gather, कि जब एक इंसान एक चीज़ को दूर करता है तो दूसरा उसको कलेक्ट करता है। ओबियसली एक अपना नैरेटिव देता है, दूसरा अपना नैरेटिव देता है, एक चीज़ छोड़ रहा है दूसरा उसको एक्सेप्ट करता है। इसी तरह से जो है वो लाइफ चलती है, सोसाइटी चलती है। उसके बाद and then vice versa without changing sides, और साइड्स ऐसे नहीं, ऐसे टाइम पीरियड गुजरता रहता है और जो लाइफ है वो भी गुजरती रहती है। उसके बाद थीम्स की बात की जाए इस पोएम की तो साइक्लिकल नेचर ऑफ लाइफ है, द पैसेज ऑफ टाइम है, the relationship between human existence and the natural world है, और the cycle of growth and decay है। ये इसके थीम्स थे। आई होप कि आपको इस पोएम की समझ आ गई होगी। वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching my channel.